इस तरह से बैटर को लेंगे, इस तरह से पैन में डालेंगे, सब तरफ अच्छी तरह से फैला लेंगे। जी मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ। इस तरह से देखिए हाथ में पकड़े आप इस शीट को आराम से उठा सकते हैं। देखिए आराम से मैंने इसे हाथों से उठा लिया है। इसे बस इस तरह से स्पैचुला से भी आप उठा सकते हैं। गर्मियों में हमें कुछ ऐसी रेसिपीज़ चाहिए होती हैं जो कि झटपट से बने और लगातार देर तक हमें चूल्हे के पास भी ना रहना पड़े। तो जी हाँ, आज ऐसी ही एक रेसिपी आपसे इंस्टेंट रोल शीट्स की शेयर कर रही हूँ। इसके साथ साथ आपको चटखारेदार फिलिंग की रेसिपी भी मुकम्मल मिल जाएगी। अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो लाल सब्सक्राइब को क्लिक कर दें, साथ में ये जो बेल का आइकॉन है इसको क्लिक कर दें। इसको क्लिक करने से आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी गोश्त को बॉईल कर लेते हैं। इसके लिए 300 ग्राम गोश्त ले लिया है। मटन, बीफ या चिकन जो भी आपको पसंद हो आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें पानी इतना शामिल करेंगे कि गोश्त इसमें डिप हो जाए। जी ये उबलने लग गया है। इसके साथ इसमें एक चम्मच रख देंगे और ढक्कन से कवर कर देंगे। ये देखिए चिकन बहुत अच्छी तरह से गल गया था, इसे छलने में डाल लिया है। इसे अगर तोड़ा जाए तो देखें इसका रेशा बहुत ही नरम है। इसे एक घंटे के लिए पंखे के नीचे रखेंगे ताकि इस पर किसी किस्म का भी सूप या नमी है वो ख़त्म हो जाए। जी और चिकन को बॉईल करते हुए ये सूप बच गया है। आप इसे किसी भी सालन में, सब्ज़ी में, चावलों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे ज़ाया ना कीजिएगा। ये चिकन ठंडा तो हो गया है, लेकिन इसके ऊपर से नमी को मज़ीद ख़त्म करने के लिए 10-15 मिनट के लिए इसे पंखे के नीचे रख देंगे। इतनी देर में बंद गोभी को कटिंग कर लेते हैं। इसे साइड पे करते हैं। बंद गोभी का छोटे साइज़ का फूल ले लिया है, इसे बारीक कश कर लेंगे। आप चाहें तो बारीक कटिंग करने के लिए आप छुरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह से बहुत आसान लगता है और ज़्यादा बारीक कटिंग होता है। ये देखिए तकरीबन कश हो गई है। ये देखिए इस तरह से इसे बारीक होना चाहिए। इसे मिक्सिंग बाउल में शामिल कर देते हैं। ये देखिए बंद गोभी इस तरह से है। ये दो हिस्से हमने लेनी है, एक हिस्सा हमने चिकन का रेशा लेना है। सो अब चिकन को भी रेशा रेशा कर लेते हैं। चिकन की बोटी के बस इस तरह से बड़े बड़े पीसीस कर लेंगे। हड्डी से गोश्त को अलग कर लेंगे। जी इसके लिए एक तो आप चॉपर मशीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आपने लगातार नहीं चलाना, बल्कि 20 सेकंड के लिए आप चलाएं फिर रोक दें, फिर 20 सेकंड के लिए चलाएं फिर रोक दें। इससे इसका रेशा बारीक होगा, कीमे की फॉर्म में नहीं आएगा ये। जी और सेकंड ऑप्शन तो ये है, ये तो हर एक के घर में होता है, मैं इसी को इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे अच्छी तरह से कूट लेंगे। इस तरह से कूटने से चिकन का रेशा रेशा बिल्कुल अलग हो जाएगा।
जी जब ये देखें कि हर बोटी के रेशे को इस तरह से कूटते हुए हमने अच्छी तरह से प्रेस कर दिया है, उसका रेशा रेशा अलग हो रहा है, तो बस ठीक है। जी देखें इस तरह से लेंगे, इसको हाथों में हल्के हल्के से इस तरह करेंगे, इसका रेशा रेशा अलग होने लग जाएगा। चिकन के रेशे को इसमें शामिल कर देंगे। बस इस तरह से इसको मल लेंगे, थोड़ा थोड़ा सा मसलते जाएंगे। जिसके साथ ही बारी आ गई इसमें स्पाइसेस शामिल करने की। सो तीन हरी मिर्चों को इस तरह बारीक कटिंग कर लिया है, इसे इसमें डाल देंगे। अगर आप स्पाइसी ज़्यादा पसंद करते हैं तो छः से सात हरी मिर्च भी इसमें डाल सकते हैं। जी नमक इसमें एक चाय की चम्मच इस तरह से लेवल करके लेंगे। जी इसमें तीखा जायका लाने के लिए ज़रूरी है कि जो भी मिर्च आप इस्तेमाल करें उसे फ्रेश ग्राइंड करें। मेरे पास सफ़ेद मिर्च है, एक चाय की चम्मच मैं इसे डाल रही हूँ। आप इसकी जगह काली मिर्च भी डाल सकते हैं। गरम मसाला पाउडर एक चाय की चम्मच का चौथाई हिस्सा। जी इसमें चिली फ्लेक्स आध कुटी सुर्ख मिर्च एक चाय की चम्मच है कि जायके में बहुत तेज़ है, सो मैं इतनी डाल रही हूँ, अपनी मिर्च के हिसाब से देख लीजिएगा। अगर फीकी हो तो आप डेढ़ से दो टीस्पून भी इसमें शामिल कर सकते हैं। बस इन सबको अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये देखिए कितना ड्राई ड्राई सा मसाला है, इसे इसी तरह से खुश्क ही होना चाहिए। जी ये देखें इस तरह बंद गोभी का रेशा रेशा अलग है, सो इसी तरह से चिकन का भी तकरीबन रेशा रेशा अलग है। जी ये तो बहुत अच्छी तरह से तैयार हो गया। इसके साथ ही रोल के लिए हम शीट तैयार करते हैं, वो भी झटपट से बन जाएगी। इसे साइड पे करते हैं। रोल की शीट्स बनाने के लिए इस तरह से अलग से अंडा तोड़ लिया है, इसे बाउल में डाल देंगे। इसी तरह से अलग बाउल में तोड़ते इसमें शामिल करते जाएंगे। ये देखिए इसी तरह से तीसरा अंडा भी तोड़ लिया है। जिन्होंने नई नई कुकिंग स्टार्ट की उनको बताने के लिए कि अगर अंडे के अंदर कोई भी खून का ज़रा हो या किसी किस्म का भी और रंग आ रहा है या इसमें से स्मेल आ रही है, उस अंडे को हम इसमें शामिल नहीं करेंगे। बस जी तीन अंडों को तोड़ लिया है। एक मिनट तक इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जी ये देखें एक मिनट के बाद आहिस्ता आहिस्ता इसके ऊपर झागदार टेक्सचर आ रहा है। सो अब इसमें बाकी चीज़ें शामिल करते हैं। जी देखें आपको दिखाने के लिए तीन खाने वाले चम्मच इस तरह से भर के मैदा लिया है। जी इसको इसी तरह से बिल्कुल भी नहीं डालना, बल्कि इसे छलनी में छान के डालेंगे। जिसके साथ ही बारी आ गई कॉर्नफ्लोर की, एक टेबल स्पून भर के इस तरह लिया है। आधा खाने का चम्मच मज़ीद इसमें डालेंगे, यानी वन एंड हाफ टेबल स्पून इसमें कॉर्नफ्लोर गया है। इसे भी छान के शामिल करेंगे।
जी, और इसको अंडे में शामिल करने से पहले इसमें वन फोर्थ कप पानी डालेंगे। पानी थोड़ी थोड़ी मिकदार में डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसका गाढ़ा से एक बैटर बनाना है हमने। जी, थोड़ा सा पानी मज़ीद डालते हैं, बस इतना काफ़ी है। इसे मिक्स कर लेते हैं। देखिए, इस प्रोसेस की वजह से जो भी लम्स हैं वो इसके अंदर ही ख़त्म हो जाएंगे और जब हम अंडे में डालेंगे तो किसी किस्म के लम्स नहीं बनेंगे और हमें मिक्स करना बहुत ही आसान हो जाएगा। मैं आपको बताती हूँ कितने एम एल इसमें पानी गया है। जी देखिए, मेरा अंदाज़ा बिल्कुल ठीक था। वन फोर्थ कप पानी इसमें गया है, यानी कि फिफ्टी एम एल। इसे इस तरह से गाढ़ा होना चाहिए। इसके लम्स बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। चलें जी, इसको अंडे के मिक्सचर में शामिल करते हैं। इसे स्पैचुला से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे ताकि किसी किस्म का भी कोई मिक्सचर हमारा ज़ाया ना हो। चलें जी, इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। देखिए, अब इसमें किसी किस्म के भी लम्स नहीं बने। बस अब हम दोबारा से इसे विस्क करेंगे। विस्क करने से एयर पास होती है, जिससे इंशाल्लाह roll patti या जो चीज़ भी बनाए वो बहुत अच्छी फूलती है, फ्लफ़ी होती है, सॉफ्ट होती है। जी, आपको नज़र आ रहा होगा अभी भी अंडे के जर्दी के देखें छोटे छोटे पीसेस हैं। हमने इसे टोटली मिक्स करना है। सो स्पीडली इसे मिक्स करेंगे। जी देखें, तकरीबन दो मिनट तक अच्छी तरह से हमने इसे स्पीडली विस्क कर लिया है। जी देखें, थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, सो थोड़ा सा पानी इसमें शामिल करते हैं। पानी इसमें इस तरह से दो खाने वाले चम्मच डालेंगे। इसे मिक्सचर में डाल देंगे, फिर से विस्क कर लेंगे। जी अब बेहतर है। इसके साथ ही हीट को ऑन कर लेते हैं। थर्टी सेकंड्स के लिए दोबारा से विस्क कर लिया है, जिसके लिए टेन ड्रॉप्स ऑयल के डाल देंगे। इसे सब तरफ बराबर फैला देंगे, ऊपर भी थोड़ा सा लगा देंगे। तकरीबन चालीस सेकंड तक इसे अच्छी तरह से प्री हीट कर लिया है। इसके साथ ही पैन को उतारेंगे चूल्हे के ऊपर से। इस तरह से बैटर को लेंगे, इस तरह से पैन में डालेंगे, सब तरफ अच्छी तरह से फैला लेंगे। जो एक्स्ट्रा इस तरह से बाकी इस बाउल में डाल देंगे। चलिए जी, इसे स्टोव के ऊपर रखते हैं। हीट को बिल्कुल लो रखा हुआ है। देखिए आहिस्ता आहिस्ता इसकी सरफेस के ऊपर बबल्स आ रहे हैं। देखिए जैसे ही तैयार होगा किनारे आहिस्ता आहिस्ता छोड़ने लग जाएगा। देखिए इसने खुद ब खुद से किनारे छोड़ दिए हैं। जी मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ। इस तरह से देखिए हाथ में पकड़े, आप इस शीट को आराम से उठा सकते हैं।
देखिए आराम से मैंने इसे हाथों से उठा लिया है। इसे बस इस तरह से स्पैचुला से भी आप उठा सकते हैं। शीट एक बिल्कुल तैयार हो गई है। गर्मा गर्म शीट को इस पर रख देंगे। का हिस्सा था जहाँ हीट लगी है और ये शीट का फ्रंट वाला हिस्सा। देखिए फ्रंट वाले हिस्से से पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि खुद बहुत से हीट से पक गया है। अच्छा देखिए पैन तो बिल्कुल गर्मा गर्मी है, प्री हीट ही है। इसमें चंद ड्रॉप्स ऑयल के डालेंगे, फिर से यकसां इसे फैला देंगे। फिर से शीट की मिक्सचर को लेंगे, इसके ऊपर डालेंगे, स्पीडली इसे इस तरह से फैला लेंगे। एक्स्ट्रा को हम निकाल देते हैं। देखिए कितना आसान है। अच्छा देखिए पैन प्री हीट था, बाकी फ़ौरन से जम गया। देखिए लास्ट ड्रॉप भी जम गया। फिर से इसे चूल्हे पे रख देंगे। है ना सबसे आसान तरीका, बिल्कुल हीट को लो रखेंगे। जी पहले अजान हो रही थी सो मैं आपको दिखा नहीं सकी। देखिए आहिस्ता आहिस्ता इसका कलर चेंज होता जा रहा है। ये मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ। नेक्स्ट इस पे हल्के हल्के से बबल्स आएंगे और ये देखिए किनारे छोड़ने लग जाएगा। जी मैं आपको करीब से दिखाती हूँ। देखें बस जैसे किनारे छोड़ने लग जाए और बबल्स भी आ जाए, इसका मतलब है कि ऊपर से पक चुका है, इसे निकाल लें। यानी अपनी लैंग्वेज में हमें समझा रहा है। आप चाहें तो स्पैचुला भी ले सकते हैं, लेकिन मेरी आदत है कि रोटी को भी हमेशा हाथ से ही मैं लगाती हूँ। ये देखिए तैयार हो गया। इसके बाद स्पैचुला की मदद लेंगे, इसे निकालेंगे। मज़े की बात, इन शीट्स को कपड़े से भी पैक करने की ज़रूरत नहीं है, यानी कवर करने की ज़रूरत नहीं है। बस इस तरह से रखते जाएंगे, ये बिल्कुल भी खुश्क नहीं होंगे। जिस तरह हमें manda patti में एहतियात करनी पड़ती है, इसमें किसी किस्म की कोई एहतियात नहीं है। जी देखिए ऊपर की सरफेस इसकी बहुत ही शाइनी है और नीचे से देखिए अभी अच्छा सा कलर भी नहीं आया, ये पक गया। जी और मैं बताती चलूँ, इसका कुकिंग टाइम बिल्कुल लो हीट पे चार मिनट था। जी मैं आपको दिखाती चलूँ कि हीट को बिल्कुल इतना लो रखा हुआ है जैसे चावलों को दम देते हुए हीट की जाती है। इसी पे चार मिनट इसका कुकिंग टाइम है। यही निशानी है इसके तैयार होने की। इसे उतार लेंगे। जी एक और पॉइंट मेरे जहन में आ गया। देखिए हर दफ़ा हमने पैन को बहुत कम टेम्परेचर पे आने देना है, क्योंकि अगर ये थोड़ा भी ज़्यादा गर्म होगा तो ये जो है इसके साथ ही जम जाएगा, हमें इस तरह से उतारने का मौका नहीं मिलेगा। और अगर ये बिल्कुल ठंडा होगा तो इसके साथ चिपकेगा नहीं, यानी आपने इसके टेम्परेचर का बहुत ख्याल रखना है, वरना ये जो हम बैटर उतार रहे हैं ये उतारने का मौका भी आपको नहीं मिलेगा, ये साथ ही जम जाएगा। अच्छा देखिए इसमें कितनी ज़्यादा लचक है, कितनी ये सॉफ्ट बने हैं। आप जिस तरह चाहें इसको मोड़ सकते हैं, ये बिल्कुल भी क्रैक नहीं होंगे। अच्छा देखिए लास्ट में बिल्कुल थोड़ा सा बैटर बचा था तो मैंने सोचा चलें बच्चों के लिए रोल बन जाएंगे। जी देखिए तकरीबन साढ़े दस इंची इस पैन का साइज़ है और इसमें सात इस तरह से शीट्स बन गई हैं। देखिए इस तरह से शीट है, लेकिन ये भी उठने लगी है, इसे भी आसानी से निकालेंगे।
बस जी, ये भी उठ गई। चल जी, सब शीट्स तो बन गई। इसके साथ ही मिक्सचर तैयार करते हैं जो इसे जोड़ने के काम आएगा। चीज़ के लिए हाफ कप पानी लेंगे। इसमें दो खाने वाले चम्मच मैदा डालेंगे। कॉर्नफ्लावर भी आप डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। एक मिनट के लिए इसे माइक्रोवेव कर लेंगे। इससे इसकी ताकत में इजाफा हो जाएगा। जी देखिए, थर्टी सेकंड के अंदर ही इस फॉर्म में आ गया है। बस अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। इसी तरह से एक और शीट लेते हैं, मैं फिर से आपको बता देती हूँ। मसाला डालने में आपने बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी, यानी जितना भरा भरा मसाला होगा उतना आपका रोल ज़्यादा खूबसूरत लगेगा और अच्छा मज़ा भी आएगा आपको। फिलिंग डालने के बाद हाथों से इस तरह से इसे अंदर की तरफ कर देंगे, यानी रोल की शेप में ही दे देंगे इसे। अभी इस पर कोई भी फिलिंग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए, ये देखिए ये फोल्डिंग बहुत अहम है, हम इसे टाइटली फोल्ड करेंगे। एक दो दफ़ा फोल्ड करके छोड़ देंगे। बस जी, बनी हुई लई को इसके ऊपर लगा देंगे, सब तरफ लगाएंगे, इस तरह से लगा देंगे। कोई मसला ही नहीं है, बहुत ही आसान है। इस तरह से फोल्ड कर देंगे, फ़ौरन से इसके साथ चिपक जाएगा। देखिए हमने इसको बिल्कुल लेवल में रखना है, यानी टेढ़ा ना हो। इसी तरह से इस साइड से भी हम फोल्ड कर देंगे इसे, इसके साथ चिपक जाएगा। अब हम इसको इस तरह से लेते आएंगे और बस जी देखें ये चिपक गया और तैयार हो गया एक और रोल। ये देखें फ़ौरन इसके साथ चिपक जाएगा। इसी तरह से सब रोल को तैयार कर लेंगे। जी किचन में ही मेरा इस्तेमाल होने वाला स्केल है, यानी केक पैन की मैं इससे इंचीज़ मेजर करती हूँ। तकरीबन सात इंच के हमारे रोल तैयार हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये अब बारी आ गई सबसे छोटे वाले रोल की। इसको मैं किस तरह से बनाऊंगी ये मैं आपको बता देती हूँ। अच्छा देखिए इस हिस्से में हम इतनी सी स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग हमने ज़्यादा ही डालनी है, कम नहीं करनी बिल्कुल। जी इस तरह से इसको अंदर की तरफ प्रेस करते हम ले आएंगे थोड़ा सा। अच्छा देखिए यहाँ तक ला के छोड़ देंगे, पहले की तरह फिलिंग को लगा देंगे, लई को इसके कोनों पे भी लगाएंगे अच्छी तरह से। जो भी सुराख थे वो खुद बहुत से फिल हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। ये देखिए हमने इस तरह से इसको प्रेस कर देना है। टूटे फूटे हिस्से सब अंदर की तरफ प्रेस हो गए। ये देखें जी बहुत जल्दी जुड़ जाता है। ऊपर के हिस्से पे फिर से लई लगाएंगे। जी हाँ, इसको हमने इस तरह से बस फोल्ड करते जाना है। ये देखें जी छोटा नन्ना मुन्ना सा जो कटा फुटा था वो भी कितना अच्छा से तैयार हो गया। अब कोई नहीं कह सकता ये कहीं से भी कटा फटा था।
जी rolls तो सब तैयार हो गए, इसके साथ ही हीट को ऑन कर लेते हैं। ये को चाहिए आप फ्राई कर लें, बाकी को आप फ्रीज़ भी कर सकते हैं। हो हो मेरे rolls तो काफ़ी बड़े हैं, ये कंटेनर में नहीं आ रहे, सो मैं ज़िपलॉक बैग में इन्हें डालती हूँ। इस तरह से ज़िपलॉक बैग में डाल के इसे फ्रीज़ कर देंगे और बाकी को हम फ्राई कर लेते हैं। जी आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, शैलो फ्राई भी। शैलो फ्राई के लिए मैं इसमें चार टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ। हीट को मीडियम लो रखेंगे। ये देखिए अच्छा सा गोल्डन कलर आ रहा है, दूसरी तरफ टर्न कर लिया है। तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। एक रोल को मैं बिल्कुल ही कम ऑयल में फ्राई करूँगी, मेरा ख्याल है दूसरे रोल को भी डाल देना चाहिए। जी बस सब तरफ से इस तरह से इसे हीट लगवाते जाएंगे। जी इसके लिए हीट को मीडियम लो ही रखना है, बहुत तेज़ आंच ना कीजिएगा। ये तो बिल्कुल तैयार हो गया, इसे निकाल लेते हैं। बस चीज़ पे भी देखिए बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। दोनों किनारों से भी इस तरह से हम इसे सेक सकते हैं ताकि इन पे भी अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए। बस इस तरह से इसको भी सेक लेंगे। देखिए सब ऑयल को निकाल लिया था, बस इसमें सिर्फ अब एक टेबल स्पून ही कुकिंग ऑयल है। सो इसमें हम इसको साथ ही करते हैं। हीट को बिल्कुल लो रखेंगे। जी देखें क्योंकि इसकी शीट में अंडा इस्तेमाल हुआ है, सो बहुत जल्दी इस पे कलर आ रहा है। हीट को बिल्कुल मीडियम लो ही रखना है आपने, ज़रा भी तेज़ करेंगे तो ये जल भी सकता है। और तकरीबन थर्टी सेकंड्स के बाद आपने लाजमी चेक कर लेना है। देखें फटाफट से कलर आता जा रहा है, बस गोल गोल घुमाते जाएंगे और इसे सेक लेंगे। चलो अल्हम्दुलिल्लाह देखें सब तरफ इसका गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इस तरह से इसे नीचे से भी सेक लेंगे ताकि हल्का सा भी कच्चापन महसूस ना हो। ये मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ। हम्म, इतने मज़ेदार, अल्हम्दुलिल्लाह। जी जिस तरह से मांडा पट्टी के rolls होते हैं या हम आटा गूंद के बनाते हैं तो ये उस तरह से क्रिस्पी नहीं होते, लेकिन टेस्ट वाइज उनसे बढ़ के होते हैं। सो आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है, फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसे लगे हैं। इसके साथ ही अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो लाइक तो बनता है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फ्री में नहीं मिल पाएगा। सो दुआओं में याद रखें। इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।